नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर जहां पर मैं किताबों से संबंधित वीडियोस बनाती हूं। आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूं divya prakash dubey जी द्वारा लिखित यार पापा की पुस्तक समीक्षा। मैंने अभी तक divya prakash dubey जी द्वारा लिखित तीन किताबें पढ़ी हैं जो कि मुझे बेहद पसंद आई। पिछले दिनों हिंदी युग्म प्रकाशन द्वारा प्रकाशित दिव्य जी का नवीनतम उपन्यास यार पापा इन दिनों सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बना हुआ है। जब मैंने Instagram पर इसकी पोस्ट देखी तो मैंने इस किताब को तुरंत ऑर्डर किया और बेहद खुशी हुई ये देखकर कि मुझे एक साइन कॉपी मिली, divya prakash जी की खुद की साइन की हुई कॉपी मुझे मिली। हिंदी साहित्य की दुनिया में divya prakash जी एक जाना माना नाम है। अभी तक उन्होंने छह किताबें लिखी हैं और उनके सभी किताबें बेस्ट सेलर रही हैं। यार पापा उनकी सातवीं किताब है। यह सच है कि उन्होंने युवाओं में हिंदी साहित्य के प्रति दिलचस्पी बढ़ाने का काम किया है। nai wali hindi के टॉप के लेखकों में divya prakash जी को शुमार किया जाता है। चलिए अब बात करते हैं उनकी लेटेस्ट किताब की। यह उपन्यास पिता और बेटी के रिश्तों पर आधारित है। यह सच है कि हम अपने माता-पिता को परफेक्ट मान लेते हैं और सोच ही नहीं पाते कि उनमें भी कमियां हो सकती हैं। यह कहानी है ऐसी है एक लड़की साशा और उसके पापा मनोज साल्वे की। मनोज साल्वे देश का सबसे बड़ा वकील था। हारे हुए केस को जीतना उसकी आदत ही नहीं बल्कि शौक भी था। देश के लगभग सभी मैगजीन्स के कवर पर उसकी फोटो आ चुकी थी। देश के सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में उसका नाम था। ऐसे में मनोज के लिए जब सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, खबर आती है कि मनोज की लॉ की डिग्री फेक है और मनोज इस खबर को झुठला नहीं पाता। उसकी पर्सनल लाइफ भी अच्छी नहीं चल रही थी। पत्नी के साथ अलगाव हो चुका था और उसकी इकलौती बेटी साशा भी उससे बात नहीं कर रही थी। वह व्यक्ति जो बड़े से बड़ा केस मिनटों में जीत सकता था, अपनी बेटी को समझा नहीं पा रहा था। आखिर ऐसा क्या हुआ था कि उसकी बेटी साशा उससे बात नहीं कर रही थी? क्या मनोज अपनी पर्सनल लाइफ को, अपने कैरियर को फिर से पटरी पर ला पाएगा? यह सब जानने के लिए पढ़ें yaar papa. divya prakash dubey जी के अनुसार यार पापा उन्होंने इसलिए लिखी ताकि वे एक ऐसी कहानी दुनिया के सामने ला पाएं जिसमें एक बाप और बेटी के रिश्ते में कुछ आजकल वाली बात हो, कुछ नई बात हो। इस कहानी में मुझे एक बात जो बेहद अजीब लगी वह यह कि मनोज की लॉ की डिग्री फेक होने की बात सामने आने पर भी उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। इस कहानी में एक सब प्लॉट मनोज के दोस्त गजेंद्र का भी है जो कि अनुभा से प्यार करता था और अनुभा अब उसकी भाभी है, लेकिन इनकी बैकग्राउंड, इनकी बैक स्टोरी के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया। गजेंद्र और अनुभा की कहानी के बारे में भी कुछ और बताया जाता तो बेहतर रहता। किताब की भाषा काफ़ी आसान और सरल है। इसे nai wali hindi में लिखा गया है तो समझना आसान है। किताब की प्रूफ रीडिंग थोड़ी बेहतर हो सकती थी। किताब ज़्यादा लंबी नहीं है तो इसे आप एक दिन में आसानी से पढ़ सकते हैं। यदि आप कुछ आसान और कुछ टाइम पास टाइप पढ़ना चाहते हैं तो ये किताब आपके लिए है। तो यह थी यार पापा की मेरी पुस्तक समीक्षा। अगर आपने यह किताब पढ़ी है या divya prakash जी की कुछ और किताबें पढ़ी हैं तो अपने विचार मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर साझा करें। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें और यदि आप ऐसे और किताबी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जल्दी ही एक नई वीडियो के साथ आपसे फिर मिलूंगी। शुक्रिया।